Hello everyone, welcome to Abhimanu IAS. I hope you all are doing great. My name is Akshay Soni, Reasoning Mentor at Abhimanu IAS, and today in this session that is for Abhyas 2.0 जो कि हरियाणा सिविल सर्विस 2024 uh, का के लिए है। तो इसमें आज रीजनिंग के सेशन में हम डिस्कस करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आप एग्जाम में एक्सपेक्ट कर सकते हो, उस तरह के क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो। इसमें मैं आपको टॉपिक वाइज आपको रिवाइज करना शुरू कर दूंगा क्वेश्चंस को, ठीक है। आज हम कोडिंग डिकोडिंग के कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। टाइप ऑफ क्वेश्चंस में सभी कवर किए गए हैं, तो हम सेशन को जल्दी से शुरू करते हैं, ठीक है। ये आपका सेशन है, ये पार्ट वन आज हम डिस्कस करेंगे इसमें, ठीक है। और सेशन कौन सा है, सिक्सटीन सेशन है आज का, ठीक है। आज HCS Prelims के लिए जो फास्ट ट्रैक बैच है, ठीक है, इसको इसमें हम बात करें अगर abhimanu IAS की, तो abhimanu IAS ने प्रीवियस ईयर्स में 41 प्लस सिलेक्शन दी थी ट्वेंटी ट्वेंटी वन में और 27 प्लस सिलेक्शन दी थी 2022 में, ठीक है। आपको इसमें क्या क्या चीज़ें अवेल हो रही हैं, इसमें offline classes, online classes, C SET classes, PDF notes, test series और मेंटरशिप, ये सारी चीज़ इसमें अवेलेबल आपको हो रही है, ठीक है। तो हम सेशन को शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे गिवन है question, if spot is written as 214, ठीक है, नंबर में लिखा गया इसको, ठीक है, और enjoy is written as 212। देखिए सबसे पहले आपने ध्यान रखना है, अगर जितने लेटर हैं उतने ही आपको नंबर दिख रहे हैं तो उसका मीनिंग है कि एक लेटर एक नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है। पर देखिए यहाँ पे इधर चार लेटर हैं, इसमें पांच लेटर हैं, इधर टू वन टू है, इसमें तीन जो है डिजिट्स हैं, इसमें भी तीन डिजिट्स हैं, ठीक है। तो इसका मीनिंग है कि ये कुछ और चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो हमें उसको फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले आपने रखना है ध्यान कि इसमें पोजीशन वैल्यू बहुत यूजफुल है, उसका यूज़ करेंगे। स्पॉट वर्ड, ठीक है, हमने टू वन फोर बना के देखना है। तो देखिए एस कितने पे आता है, एस आता है नाइनटीन पे, पी आता है सिक्सटीन पे, ओ आता है फिफ्टीन पे और टी आता है ट्वेंटी पे, ठीक है। जब हम इन पोजीशन वैल्यू को ऐड करेंगे तो देखिए यहाँ पे क्या बन रहा है, उन्नीस और इकतीस और बीस कितने बन गए, ये ये बन गए सत्तर। अब आप क्या करेंगे, अब इसमें इस नंबर से अप्रोक्सीमेट करेंगे। नंबर से आपने कुछ आइडिया लगाना है इसमें कि किस तरह से ये रिलेटेड है। अब देखिए ये सेवन नंबर है, सेवन का अगर ट्वेंटी वन से रिलेशन देखें तो कितना बन रहा है, इसका तीन गुना बन रहा है, थ्री टाइम्स बन रहा है, ठीक है। तो अप्रोक्सीमेट जब आपने कर लिया तो उसके बाद क्या करना है, आपने उसको अप्लाई करने की कोशिश करनी है। जैसे कि सेवेंटी का थ्री टाइम्स कर दिया तो कितना बना, टू वन जीरो, ठीक है। मैं इसके नज़दीक बन गया इस नंबर के, यहाँ पे मैंने नंबर नज़दीक बना दिया। तो इसके बाद क्या करना है, आपने टू वन फोर बनाया तो क्या करना है, फोर ऐड किया तो टू वन फोर बन गया। क्या यही चीज़ एप्लीकेबल है एंजॉय वर्ड में? तो हम देखते हैं इसको एंजॉय वर्ड में अगर हम देखें तो यहाँ पे ये जो नंबर मिल रहा है फाइव, फोर्टीन, टेन, फिफ्टीन और ट्वेंटी फाइव। जब हम सभी को ऐड करेंगे तो कितना बनेगा, इसमें सिक्सटी नाइन बन रहा है। सिक्सटी नाइन बना तो सिक्सटी नाइन का जो हमने यहाँ पे अप्लाई किया था उसी को इसमें अप्लाई करते हैं, कितना बन गया टू ज़ीरो सेवन। ठीक है, इसमें कितना गैप है अभी, इसमें पाँच का गैप है, फाइव हमें ऐड करने पड़ेंगे, तो पाँच ऐड कर दिए तो कितना बन गया, ये बन गया टू वन टू। ठीक है, अब क्या चीज़ यहाँ पे फोर है और क्या चीज़ यहाँ पे फाइव है, इसमें चार लेटर हैं और इसमें कितने लेटर हैं, इसमें पांच लेटर हैं। ठीक है, तो हमें क्या करना है अब इसमें, इसमें जो हमें लॉजिक मिल गया कि पहले क्या करना है, नंबर्स को पोजीशन वैल्यू को ऐड करो, ऐड करने के बाद उसको तीन से मल्टीप्लाई किया, फिर उसमें क्या किया, जितने लेटर हैं उतना नंबर हमने ऐड कर दिया, तो हमें कोड मिल गया। अब यही चीज़ को हम क्यू वर्ड में ऐड करते हैं, क्यू वर्ड में यूज़ करते हैं, Q U E U E. अब देख सकते हैं इसमें कितनी वैल्यू है, क्यू सेवनटीन पे, यू ट्वेंटी वन पे, E five, U twenty one, E five. तो आप देखिए इनका सम कितना बना है, ट्वेंटी सिक्स, इसका भी सम ट्वेंटी सिक्स, दोनों का सम करते हैं तो फिफ्टी टू, फिफ्टी टू में सेवनटीन ऐड करिए तो कितना बना सिक्सटी नाइन। अब सिक्सटी नाइन क्योंकि इस पर ऑलरेडी हम ऑपरेशन लगा चुके हैं ये, तो कितना बना टू ज़ीरो सेवन। और कोइंसिडेंटली हमारे पास इसमें भी पांच लेटर है और इसमें भी पांच लेटर है, तो क्या आएगा इसका भी आपको जो रिलेशन देखने को मिले, इसका जो बन रहा है यहाँ पे सोल्यूशन वो क्या बन रहा है टू वन टू, इसका code two one two, option B इसका आंसर बनेगा। ठीक है, I hope आपको ये पहला क्वेश्चन समझ आया होगा किस तरह से करना है, ऐसा भी क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं अपने एग्जाम में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे गिवन है, पॉइंट वर्ड दिया गया है और इसका कोड ये दिया गया है। हमें क्या करना है, हमें वर्ड के सामने ही उसका कोड लिखना है और उसकी पोजीशन वैल्यू के यूज करके देखना है। जैसे कि पी ओ I N T, ठीक है, फिर है V P G Q R. सबसे पहले रिलेशन करना है, रिलेशन देखना है कि किस तरह से बनेगा। आपको मैंने पैटर्न्स भी बताए थे, मैं उनको यहाँ पे भी थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। देखिए लेटर्स आपस में आमने सामने रिलेटेड हो सकते हैं, ऐसा भी हो सकता है कि पहला लेटर ये लास्ट से रिलेटेड हो, लास्ट लेटर पहले से रिलेटेड हो, हम देखेंगे। देखिए इसमें अगर मैं पोजीशन वैल्यू को लिखूंगा यहाँ पे, तो इसमें क्या बन रहा है यहाँ पे आप देख सकते हैं, ट्वेंटी से ट्वेंटी टू, चौदह से सोलह, नौ से सात, पंद्रह से सत्रह और सोलह से अठारह। हमने लिखते लिखते ही इसको फाइंड आउट कर लिया। तो फिर ट्वेंटी से ट्वेंटी टू क्या हो रहा है इसमें, प्लस टू हो रहा है। एन से पी मतलब फोर्टीन से सिक्सटीन प्लस टू, नाइन से सेवन, इसमें माइनस टू हो रहा है, बीच के लेटर को माइनस टू करना है। और इसमें क्या करेंगे, इसमें भी प्लस टू है, फिफ्टीन से सेवनटीन, सिक्सटीन से एटीन, इसमें भी प्लस टू आ गया, मतलब ये क्रॉस में कोड बन रहा है, ठीक है। ध्यान रखना है नंबर आपके इस तरह से भी रिलेटेड हो सकते हैं, इसमें कुछ और पैटर्न भी बन सकता है। पैटर्न जब आपको समझ आ गया तो उसको आपने अप्लाई करना है। इसमें वर्ड जो सिविल वर्ड दिए, तो एल में क्या करेंगे, पहले इसमें लास्ट लेटर में प्लस टू करेंगे तो क्या आएगा, एल में प्लस टू किया तो क्या आएगा एन, आई में प्लस टू कर दिया तो क्या आएगा के, बी में माइनस टू करेंगे, बी से पहले ए, ए से पहले जेड, तो ये आ गया जेड, और आई में प्लस टू करने पे बनेगा के, और सी में प्लस टू करने पे बनेगा ई, ठीक है। तो यहाँ पे बनेगा ई, तो एन के जेड के ई आपको ऑप्शन बी में देखने को मिल रहा है, ठीक है। चलिए अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन ये है आपके सामने। इस क्वेश्चन में क्या गिवन है, काउंसिल ये वर्ड है, इसको कोड किया गया है ये, ठीक है। तो हमें बताना है गाइडेंस वर्ड को कैसे कोड किया जाएगा, ठीक है। देखिए अब काउंसिल वर्ड को आप इस तरह से लिखेंगे, ठीक है, और उसके साथ में हम इसी का कोड जो है B I T I R A K इसको लिखते हैं। अब हमने क्या करना है, पोजीशन वैल्यू को इसको लिखना है। पोजीशन वैल्यू को जब इसमें लिखेंगे C three O fifteen U twenty one N fourteen nineteen five और ट्वेल्व, ठीक है। B two I nine T twenty I nine R eighteen one और इलेवन, ठीक है। आप देख सकते हैं ये तीन से दो हुआ, इक्कीस से बीस हुआ, उन्नीस से अठारह और बारह से ग्यारह, ठीक है। तो उसमें से हमें ये तो मिल गया कि minus one minus one minus one minus one, alternate में माइनस वन है, ठीक है। बट देखिए अब ये पंद्रह से नौ हुआ तो क्या हुआ, पंद्रह से नौ करने पे माइनस सिक्स हो गया। उसी तरह से चौदह से नौ तो उसमें माइनस फाइव, इसमें पाँच से एक तो माइनस फोर, ठीक है। अल्टरनेट में आपको minus six minus five minus four देखने को मिल रहा है, ठीक है। और आगे क्या होगा, अगर मान लीजिए यहाँ पे एस होता, काउंसिल्स होता, तो उसमें माइनस थ्री आ जाता, ठीक है, तो माइनस थ्री देखने को मिलेगा। पहले इसमें मिलेगा माइनस वन, फिर माइनस सिक्स, फिर माइनस वन, फिर माइनस फाइव, फिर minus one, minus four, minus one, minus three, ठीक है। तो ऐसे अगर आगे इसमें होता तो माइनस वन माइनस टू ऐसे बन जाता। तो आपने ध्यान रखना है। अब इसमें गाइडेंस वर्ड में इसका हम यूज करके देखेंगे। तो गाइडेंस वर्ड को देखिए यहाँ पे।
इसमें जी, जी में माइनस वन करेंगे तो जी से पहले क्या आएगा, एफ, यू, यू में करेंगे हम माइनस सिक्स, तो इक्कीस से छः कम कर दो, पंद्रह, पंद्रह पे आता है ओ। फिर इसमें माइनस वन करेंगे, आई से पहले क्या आता है, एच, ठीक है। फिर करेंगे इसमें माइनस फाइव, तो डी से माइनस फाइव आप देखो, डी से पहले पाँच, तो ये आएगा सी बी ए जेड और वाई, तो माइनस पाँच करके वाई पे पहुंचे हम, तो F O H Y, F O H Y यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है, बाकी जगह नहीं मिल रहा, तो इसका मीनिंग है कि यही सेकंड ऑप्शन होगी, ठीक है। बट कंप्लीट करके आपको मैं बता देता हूँ, इसमें माइनस वन किया तो क्या आएगा, जेड, फिर क्या करेंगे माइनस फोर, तो क्या आएगा, इसमें ये फोर्टीन है, फोर्टीन से फोर कम कर दो टेन, टेन पे क्या आएगा जे, ठीक है, जे यहाँ पे मिल रहा है। इसमें माइनस वन करना है तो बी, और पाँच से माइनस हमने क्या करना है, तीन करना है, तो इसमें पाँच से तीन कर दिया कम, तो क्या आएगा बी, जो कि आपको ऑप्शन बी में देखने को मिल रहा है, ठीक है। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। ध्यान रखना है कि नंबर्स का यूज़ आपका ये रिलेट करना है इनको, ठीक है, नियरेस्ट नंबर या कुछ पैटर्न उसमें बन रहा हो, ये चीज़ का ध्यान रखना है, ठीक है। अब जैसे कि आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, ये क्वेश्चन जो है स्टेटमेंट से रिलेटेड है, इसमें गिवन है यहाँ पे मनी मेक्स मैन परफेक्ट, ये आपको दी गई स्टेटमेंट, ठीक है। और बोला है कि N A K E five Q E R Q E R F E C seven और एन ए थ्री और N O N E five, हमें रिलेट करना है उसको, ठीक है। देखिए इसमें ये हमें कोडिंग बताएगी, आगे कुछ नहीं बताएगा, आगे सिर्फ हमें बोला गुड पीपल ऑलवेज परफेक्ट, तो ये बताया गया, ठीक है। तो हमें फाइंड आउट करना है। अब देखिए अगर हम परफेक्ट वर्ड को देखें, इसका रिलेशन इससे देखें, अगर थोड़ा सा मिलता जुलता है, आप देख सकते हैं इस तरह से परफेक्ट है। इसका जो कोड दिया गया है वो है Q E R F E C और सेवन। आप देख सकते हैं कि बीच के जो लेटर्स हैं वो सेम है, सिर्फ चेंज आपको फर्स्ट और लास्ट में देखने को मिल रहा है। तो पी के बाद क्या आता है, क्यू प्लस वन, इसमें ये टी को रिमूव कर दिया, ऐसा भी नहीं कि इसकी पोजीशन है, टी को इन्होंने रिमूव ही कर दिया और उसकी जगह क्या किया, नंबर ऑफ लेटर। देखिए इसमें जैसे कि सेवन लेटर्स था, one two three four five six seven, तो सेवन यहाँ पे प्लेस किया गया, ठीक है। तो ये चीज़ जो है आपको कैसे मिल रही है इसमें कि पहले और लास्ट में चेंज करना है, बीच के लेटर को सेम रख दो। जैसे कि आप मैन वर्ड को देखो तो एम के बाद आता है एन और बीच में लेटर ए वैसे रहेगा और एन को रिमूव कर दिया, एन की जगह हम क्या करें थ्री, जो कि यहाँ पे मिला है एन ए थ्री, ठीक है। मनी की अगर हम बात करें तो क्या आ रहा है, मनी का ही यहाँ पे कोड दिया, एम के बाद एन और ओ एन ई को सेम और लास्ट लेटर को रिमूव करके यहाँ पे फाइव रखा गया। तो हमें बताना है इसमें गुड पीपल ऑलवेज परफेक्ट। अब देखिए गुड को हम कैसे लिखेंगे, गुड को जी के बाद आता है एच, तो एच ओ ओ और डी के जगह फोर, तो H O O four, H O O four यहाँ पे मिल रहा है आपको, ठीक है, ये तीन जगह मिल रहा है। और सेकंड इसमें पीपल की अगर हम बात करें तो पीपल का कोड कैसे बनेगा, पीपल का बनेगा पी के बाद क्यू ई ओ पी एल, और ई को रिमूव करके यहाँ पे क्या करेंगे, इसमें सिक्स, तो Q E O P L six, तो ये कहाँ पे मिल रहा है आपको, ये गलत है, ठीक है, इसमें भी देखें तो ये गलत है और यहाँ पे सही है, तो इसका मीनिंग है कि यही है, बट इसमें नन ऑफ these है तो उसमें कंफर्म करके देखना आपने। ऑलवेज की बात करें तो ऑलवेज ए के बाद आएगा बी, फिर एल डब्ल्यू ए वाई और एस के रिमूव करके यहाँ पे सिक्स आएगा क्योंकि सिक्स लेटर वर्ड है, तो B L W A Y और सिक्स ये बन रहा है। और परफेक्ट को हम ऑलरेडी यहाँ पे कर चुके थे तो ये इसमें बन रहा है, तो ये ऑप्शन सी में इसका आंसर बन रहा है, ठीक है। तो ऐसा क्वेश्चन भी आपको देखने को मिल सकता है। अब ये क्वेश्चन आप देखें थोड़ा सा हाई लेवल का है क्योंकि इसमें क्या गिवन है, यहाँ पे स्पोर्ट्स को लिखा गया है, सॉरी रैट को लिखा गया है आई ए बी, मैट को लिखा गया है डी ए बी। हमें क्या करना है, उसको रिलेट करना है। आई ए बी कैसे बनेगा, आई ए बी, अगर मैं इसकी पोजीशन वैल्यू का यूज़ करूं, अब यहाँ पे मैट का भी सामने ही हम इसको कंपेयर कर लेंगे, ए और टी सेम है, मतलब इसमें ए और बी सेम होगा, यहाँ पे डी है। अब इसमें आर, आर की पोजीशन कितनी है एटीन, ए की पोजीशन है वन और टी की पोजीशन है ट्वेंटी, ठीक है। सिमिलरली एम, एम थर्टीन पे है, ए वन पे है और टी ट्वेंटी पे, ठीक है। अब अगर मैं इनका यहाँ पे यूज़ करके देखूंगा तो ये, ये किस तरह से बन रहा है, ये वन ए वन पे है तो वन का वन ही रहा, मतलब ए, ए का ए ही रहा, इसमें कोई चेंज नहीं है, ठीक है, इसमें हमें कोई भी ऐसे ए नहीं दिख रहा, ठीक है। सेकंड आप देखेंगे ये ट्वेंटी से टू कैसे बना या टी से बी कैसे बना वो देखेंगे तो उसमें क्या आएगा, यहाँ पे अगर मैं इसकी पोजीशन वैल्यू को यूज़ करूँ तो ये नाइन वन और टू, फोर वन और टू। अब देखिए नाइन नाइन कैसे बनेगा, अगर मैं इन दोनों नंबर को ऐड कर दूं विद इन डिजिट्स, नंबर को विद इन जो है इसमें विद इन नंबर ऐड करेंगे डिजिट्स को, तो ये बन गया नाइन, ये बन गया वन और टू और जीरो टू, तो यही चीज़ यहाँ पे रिप्रेजेंट हो रही है, ठीक है। क्या यही चीज़ हमें यहाँ पे मिल रही है, इसमें क्या है वन और थ्री फोर, वन और टू। तो हमें इसमें समझ आ गया कि हमें क्या करना है, जब ये दो डिजिट नंबर है, दो डिजिट जो लेटर की पोजीशन है उसको हमने सिंगल डिजिट में लेके आना है। तो स्पोर्ट्स वर्ड की अगर हम बात करें तो उसमें क्या आएगा, एस आता है 19 पे, 19 का मतलब है one plus nine that is equal to ten, ten का मतलब है कि वन प्लस जीरो को फर्दर ऐड कर दो that is equal to one, तो वन पे क्या आएगा ए। उसी तरह से पी सिक्सटीन मतलब सेवन, सेवन पे क्या आएगा जी, और ओ फिफ्टीन मतलब सिक्स, सिक्स पे आएगा F, R eighteen one plus eight that is equal to nine, nine का मतलब है आई, और टी ट्वेंटी, ट्वेंटी का तो हम कर ही चुके हैं, यहाँ पे क्या आ जाएगा बी, और एस, एस का भी हम कर चुके हैं that is equal to A, तो A G F I B A, A G F I B A आपको देखने को मिल रहा है ये ऑप्शन सी में, ठीक है। तो ऐसे भी कोई भी आपको क्वेश्चन इसमें देखने को मिल सकता है। बैट की अगर हम बात करें तो ये लिखा गया वाई जेड जी। हमने क्या करना है, देखिए अब अगर आपने ऑपोजिट्स को अच्छे से गो थ्रू किया होगा तो आपको आपको ये समझ आ जाए क्वेश्चन। देखिए यहाँ पे ये आपके ऑपोजिट्स हैं A B C D E F G H, ठीक है, ये लेटर्स हैं, आमने सामने ही ऑपोजिट है, ठीक। तो ऑपोजिट का मैंने आपको पहले भी बताया कि इसमें जब लेटर और उसके ऑपोजिट का सब सम, इनकी पोजीशन वैल्यू का सम करते हैं तो 27 आता है। जैसे कि ए और जेड इनका जो सम है इनकी पोजीशन वैल्यू का तो 27 आता है। अब इसका यूज़ करेंगे इधर, जैसे बैट वर्ड है तो बैट के सामने इसका कोड लिख दो वाई जेड और जी। बी का ऑपोजिट वाई ये दिख रहा है आपको, ए का ऑपोजिट जेड ये दिख रहा है, टी का ऑपोजिट जी, मतलब सभी ऑपोजिट हैं, ठीक है। क्रॉस में भी आपको ऑपोजिट देखने को मिल सकता है, बट यहाँ पे आपको सामने ही ऑपोजिट मिल रहे हैं। सुप्रीम वर्ड का हम इसमें यूज करेंगे। अब आप देख सकते हैं कि इसमें जो लेटर्स हैं वो यहाँ से हम फाइंड आउट कर सकते हैं। जैसे कि एस का ऑपोजिट है एच, यू का ऑपोजिट है एफ, पी का ऑपोजिट है के, आर का ऑपोजिट आई, ई का ऑपोजिट वी, एम का ऑपोजिट एन और ई का ऑपोजिट we. तो ये आपको कहाँ पे देखने को मिल रहा है, H F K I V N V, H F K I V N V, ये आपको लास्ट ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये इस तरह से होगा, आपने ध्यान रखना है इसका, ऑपोजिट स्पेस में आ जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए, इसमें बैट वर्ड को बताया गया है, इसका कोड दिया है 58, ठीक है। 58 कैसे बना वो फाइंड आउट करना है। उसके बाद हमें डिस्कस वर्ड को फाइंड आउट करना है कि इसका कोड क्या होगा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसमें इसकी पोजीशन वैल्यू का यूज़ करते हैं, क्योंकि देखिए यहाँ पे भी आपको पाँच पाँच से ज़्यादा लेटर इसमें सात लेटर के अराउंड है, इसमें सेवन लेटर्स हैं और यहाँ पे तीन लेटर हैं। आपको नंबर तो आपको इसी तरह से दिया ना, दो डिजिट वाला ही, इसका मतलब है कि इनकी पोजीशन वैल्यू को कुछ ना कुछ इसमें यूज़ किया गया। जैसे बी वन पे आता है ए, सॉरी बी टू पे आता है, ए वन पे और टी ट्वेंटी पे। जब हम इनका यूज़ करेंगे, एडिशन करेंगे तो कितना बन रहा है, ये बन गया ट्वेंटी थ्री, ठीक है। अब एक तो तरीका ये है, एक इसका ऑपोजिट, अगर मान लो ऐसे बात ना बने तो हम ऑपोजिट का यूज़ करेंगे। अगर मैं इसका डबल भी करूंगा तो डबल करके भी कितना बन रहा है, फोर्टी सिक्स, अगर तीन गुना करूंगा तो सिक्सटी नाइन, तो वो काफ़ी गैप इसमें बन रहा है, ठीक है। हमें जो वैल्यू चाहिए वो काफ़ी जो है बिल्कुल नज़दीकी वैल्यू चाहिए, उससे हम आइडिया लगा सकते हैं, बट इसमें क्योंकि गैप बन रहा है तो हम चेंज करते हैं। बी का ऑपोजिट आता है वाई, वाई कितने पे आता है ट्वेंटी फाइव, ए का ऑपोजिट जेड, जेड आता है ट्वेंटी सिक्स पे, ठीक है। उसी तरह से टी का ऑपोजिट जी, जी आता है सेवन। अगर आप इन तीनों नंबर्स का सम करेंगे छब्बीस, पच्चीस और सात का, तो कितना है छब्बीस और पच्चीस इक्यावन, इक्यावन और सात कितने बन गए अट्ठावन, फिफ्टी एट बन गया, ठीक है। अब हम इसी को डिस्कस वर्ड में, हमें जो है इसमें लॉजिक पता चल गया, इसका यूज करेंगे डिस्कस वर्ड में, तो ये डिस्कस यहाँ पे डी का ऑपोजिट क्या आता है डब्ल्यू, डब्ल्यू आता है ट्वेंटी थ्री पे, आई का ऑपोजिट are, ठीक है, आर कितने पे आता है एटीन पे, और एस, एस का ऑपोजिट एच एट पे, सी का ऑपोजिट है एक्स ट्वेंटी फोर और यू का ऑपोजिट एफ सिक्स, और यहाँ पे क्या आएगा आठ और आठ, ठीक है। आप देख सकते हैं ये कितना बना आठ, आठ और आठ चौबीस, चौबीस का डबल अड़तालीस, अड़तालीस और छः चौवन, चौवन तीन सत्तावन, सत्तावन बीस सतहत्तर, सतहत्तर और अठारह कितने बन गए नाइन्टी फाइव, तो नाइन्टी फाइव इसका आंसर आएगा, ये ऑप्शन डी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन इस तरह से होगा। अब देखिए जैसे कि आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में क्या गिवन है कि हिल्टन वर्ड है, इसको हमें फाइंड, इसको इस तरह से कोड किया गया है, ठीक है। आप देख सकते हैं H I L T O N, इसी के लेटर्स का इसमें यूज़ किया गया है और इसका कोड बनाया गया। देखिए इसके सामने इसको कोड को लिखते हैं I H T L और एन ओ, मतलब पेयर में इसको बनाया गया है, पेयर में बनाया और उसके कोड को लिख दिया रिवर्स ऑर्डर में, ठीक है, क्रॉस में, ठीक है। तो पेयरिंग हम शुरू से करेंगे, ठीक है। और एक चीज़ यहाँ पे देखिए, इसमें सिक्स लेटर थे, इसमें बिलियन में देखें तो ये बिलियन हमें फाइंड आउट करना है, इसमें सेवन लेटर थे। तो उस कोड को कैसे अप्लाई करेंगे, ध्यान से देखने पे आप सभी सभी जगह पे आपको लग रहा है इसमें आई बी और एन एंड में लग रहा है, ठीक है। एन को एज it is रखा गया है, एन में कोई चेंज नहीं है, जो चेंज आपको दिख रहा है वो सिर्फ जहाँ पे पेयर बन रहे हैं उन्हीं में चेंज है, ठीक है। जैसे इसमें बी आई का क्या बनेगा, आई बी, ठीक है, डबल एल है तो क्या बनेगा इसमें, एल एल वैसे ही रहेंगे, और आई ओ है तो उसको क्या करना है, ओ आई करना है, और एंड में क्या आएगा, एन। तो ये इसका कोड बनेगा I B L L O I N, I B L L O I N, जो कि ऑप्शन सी में ये आंसर बन रहा है, ठीक है। चलिए अब आपका क्वेश्चन है नेक्स्ट, इसमें अर्थ वर्ड को कोड किया गया है F C U X M, F C U X M, ठीक है। हमें फाइंड आउट करके बताना है इसमें मून वर्ड का कोड कैसे होगा। तो अब देखिए ई के बाद एफ, तो इसमें प्लस वन हुआ, ठीक है, फिर इसमें ए के बाद सी, देखिए नंबरिंग लिखता हूँ उससे आपको इजीली समझ आएगा। ये पाँच है, ये छः, एक तीन, अठारह इक्कीस, बीस चौबीस, आठ तेरह। उसमें देखिए पाँच से छः प्लस वन, एक से तीन प्लस टू, अठारह से इक्कीस प्लस तीन और बीस से चौबीस प्लस चार, आठ से तेरह प्लस पाँच। मतलब आपको ये सीक्वेंस बन रहा है। इसमें जो नंबरिंग बढ़ रही है, जो इसमें कोडिंग हो रही है वो लेफ्ट टू राइट हो रही है, ठीक है, और नंबर उसी ऑर्डर में आपको बढ़ रहा है, इसमें एडिशन बढ़ रही है। अब मून वर्ड में इसमें यूज करेंगे तो क्या आएगा, प्लस वन, एम के बाद आएगा एन, नेक्स्ट में होगा प्लस टू, ओ के बाद पी, पी के बाद क्यू, ठीक है, इसमें प्लस थ्री करने के बाद क्यू के बाद क्या बनेगा आर, इसमें प्लस फोर कर दो, एन फोर्टीन पे है, फोर ऐड करने पे क्या बनेगा एटीन, एटीन पे क्या आता है आर, तो एन क्यू आर आर जो है ऑप्शन बी इसका आंसर बन रहा है, ठीक है। चलिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें दिल्ली वर्ड को कोड किया गया है सी सी I D D, ठीक है, तो हमें बोर्ड कर कोड करना है बॉम्बे को, तो कैसे कोड किया होगा, D E L H I C C I D D. देखिए डी से सी, इसमें अगर नंबरिंग लिखें तो नंबरिंग से आपको आसान हो जाएगा, चार पाँच बारह आठ और नौ, तीन तीन नौ चार चार, ठीक है, तो चार से तीन हुआ माइनस एक, ठीक है, पाँच से तीन हुआ माइनस दो, बारह से नौ हुआ माइनस तीन, आठ से चार हुआ माइनस चार, नौ से चार हुआ माइनस पाँच। जो हमने प्रीवियस क्वेश्चन किया उसी की तरह एग्जैक्टली है, बट इसमें यहाँ पे माइनस हो रहा है। तो यही चीज़ का हम यूज़ करेंगे बॉम्बे वर्ड में। इसमें कितने लेटर थे, पाँच, इसमें छः लेटर है, तो क्या आएगा, इस तरह से आपने बॉम्बे वर्ड को लिखा, माइनस वन तो क्या आएगा ए, माइनस टू, पंद्रह से दो कम कर दो तेरह, तेरह पे आएगा एम, माइनस थ्री, तेरह से तीन कम कर दो क्या आएगा दस, दस पे आएगा जे, और माइनस फोर, ठीक है, बी से माइनस फोर करना है तो बी को हम इंक्लूड नहीं करेंगे इसके पहले वाले ए जेड वाई एक्स, तो माइनस फोर करके क्या आएगा एक्स, तो ए एम जे एक्स आपको कहाँ पे देखने को मिल रहा है, ये ऑप्शन बी में, ठीक है, यही इसका आंसर बनेगा। इसको कंप्लीट करते हैं, माइनस फाइव करने पे क्या बनेगा, इसको इंक्लूड नहीं करेंगे माइनस फाइव करेंगे, ठीक है, तो एक्स के पहले आएगा डब्ल्यू, डब्ल्यू के पहले आएगा वी, तो ये वी बनेगा यहाँ पे, ठीक है, और माइनस सिक्स करने पे क्या उन्नीस और छः पच्चीस होते हैं, तो उन्नीस पे क्या आएगा एस, जो कि आपका ऑप्शन बी में बन रहा है, ठीक है। अब हमारा जो है क्वेश्चन, ये बड़ा क्वेश्चन है, यहाँ पे इस क्वेश्चन में क्या गिवन है, इकोनॉमिक्स इज नॉट मनी. आपको ऐसे लेंथी क्वेश्चन भी देखने को मिल सकता है। बोला गया कि K A L A H O G A, ठीक है, डिमांड एंड सप्लाई इकोनॉमिक्स, ठीक है, इसके भी कोड दिए गए यहाँ पे, मनी मेक्स ओनली पार्ट ये भी दिए गए, और डिमांड एंड सप्लाई इसके कोड दिए गए। हमें क्या करना है, हमें इसमें जो कॉमन वर्ड्स हैं उनको देखना है, कॉमन वर्ड जहाँ जहाँ पे आ रहे हैं, ऐसा नहीं कि सीक्वेंस में ही आपको इसमें कोड मिलेगा कि इकोनॉमिक्स को के ए ही बोलेंगे या इज को एल ए ही बोलेंगे, आपको कॉमन वर्ड को देखना है, उसके कोड कॉमन होंगे। जैसे कि इकोनॉमिक्स आप देखो यहाँ पे मिल रहा है, इस जगह पे मिल रहा है और इस जगह पे, तो तीन जगह पे इकोनॉमिक्स कॉमन है तो उसका कोड भी कॉमन होगा। देखिए यहाँ पे क्या मिला है, के ए, इधर के ए और इधर के ए, तो इकोनॉमिक्स का कोड जो है वो मिल रहा है के ए, ठीक है। और आगे देखें इसमें मनी, मनी आपको पहले और तीसरे में मिल रहा है, तो मनी का कोड क्या आएगा, मनी का अगर आप देखें फर्स्ट और थर्ड में, इसमें एल ए कॉमन है तो मतलब एल ए, ठीक है। उसके बाद हम चलते हैं इसमें कि फर्स्ट और फोर्थ में अगर हम देखें तो इसमें से सिर्फ इकोनॉमिक्स कॉमन था, वो हमने निकाल लिया। अब सेकंड और थर्ड को कंपेयर करते हैं, तो सेकंड और थर्ड में अगर हम देखेंगे तो उसमें डिमांड एंड सप्लाई इकोनॉमिक्स और इसमें मनी मेक्स ओनली पार्ट, तो कोई भी कॉमन नहीं है। सेकंड का फोर्थ से कंपैरिजन करेंगे तो क्या मिल रहा है, डिमांड सप्लाई, डिमांड सप्लाई। तो इसमें हमें जो कोड मिल रहा है डिमांड स्लैश सप्लाई का, वो इसमें दो कोड होंगे, क्योंकि हमें डेफिनेटली नहीं पता कि कौन सा किसको रिप्रेजेंट करेगा। तो इसमें सेकंड और फोर्थ में देखो, इसमें मिल रहा है आपको M O M O T A T A, मतलब ये आपको मिल रहा है डिमांड स्लैश सप्लाई, तो M O slash T A, ठीक है। उसी तरह से आप देखो इसमें अब थर्ड और फोर्थ को कंपेयर करेंगे तो उसमें क्या मिल रहा है, इसमें इसमें हमें मेक्स वर्ड देखने को मिल रहा है। तो मेक्स का कोड क्या बनेगा, तो मेक्स का कोड अगर आप देखें तो उसमें दोनों में जो कॉमन बन रहा है वो बन रहा है इसमें जेड आई, तो मेक्स का कोड है जेड आई, ठीक है। इसी तरह से इसमें पहले पार्ट में देखें अगर हम, तो इसमें इज और नॉट बच गया। तो इज नॉट का कोड क्या है, इज और नॉट का कोड होगा यहाँ पे ये दो जो आपके कोड हैं, ठीक है। तो इज स्लैश not इनका कोड है H O slash G A, ठीक है। सिमिलरली आपको यहाँ पे इकोनॉमिक्स का कोड मिल गया, सप्लाई डिमांड का कोड मिल गया, एंड का कोड नहीं मिला तो एंड का कोड हम फाइंड आउट करेंगे। तो एंड का कोड क्या मिल रहा है इसमें, पी ए एंड इसका कोड बन रहा है, एंड का कोड बन रहा है पी ए, ठीक है। और तीसरा देखिए यहाँ पे, इसमें हमें फोर्थ का हमें कंप्लीट सभी का मिल चुका है, तीसरे को देखते हैं, ओनली और पार्ट का कोड हमें हमने फाइंड आउट नहीं किया, तो ओनली और पार्ट का कोड हमें मिल रहा है एन ई स्लैश के आई, ठीक है। तो ये बनेगा ओनली पार्ट, ये बनेगा N E slash K I, ठीक है। अब सभी कोड हमारे पास है यहाँ पे, सभी वर्ड्स के कोड, तो हमें फाइंड आउट क्या करना है, what may be the possible code for demand only more. Demand का कोड देखिए आप, डिमांड का कोड आएगा या तो एम एम ओ या फिर टी ए। ओनली का कोड क्या आएगा, ओनली का आएगा एन ई या के आई, ठीक है, एन ई या के आई, ठीक है। और मोर, मोर क्योंकि हमें यहाँ पे कोई भी ऐसा वर्ड देखने को नहीं मिला, इसका मीनिंग है कि इसका नया कोड आएगा, तो हमने डायरेक्टली वहां पे जाना है जहाँ पे आपको नया कोड मिल रहा है, ठीक है। तो कहाँ पे मिल रहा है देखिए, इसमें ये एक्स आई जो है नया कोड है, हमने चेक करना है कि ये सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं। एक्स आई तो हमें मोर का कोड मिल गया, अब हमें चाहिए एन ई और के आई से एक और एम ओ और टी ए से एक, तो हमें एन ई मिल गया और एम ओ मिल गया, तो क्या मिलेगा, ये पहली ऑप्शन जो है इसका आंसर बन रहा है, ठीक है। अगर हम सेकंड ऑप्शन को देखें तो हमें इसमें पुराने ही कोड मिले, थर्ड में भी और फोर्थ में भी, तो क्या आएगा इसका फर्स्ट इसका आंसर बनेगा, ठीक है। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चलना है। देखिए मैंने आपको यहाँ पे सिर्फ समझाने के लिए जो है डिटेल में बताया आपको, आपको जितनी रिक्वायरमेंट थी उतना ही करना था, आपको सिर्फ डिमांड का कोड निकालना था और ओनली का, मोर आपके पास नया है तो उसका नया कोड मिलना था, ठीक है। तो हम यहाँ से उसको कंपेयर करके निकाल सकते थे। अब अगला क्वेश्चन आप देखिए, ये क्वेश्चन भी उसी तरह का है, इसमें गिवन है आ, कि T O M K U N S U D, इसका मैंने डॉग्स आर बार्किंग, ठीक है। फिर है K U N J O M O P, इसका मैंने डॉग्स एंड हॉर्सेस। तो उसमें से क्या कॉमन है, डॉग्स कॉमन है, तो डॉग्स को आप इसका कोड आप देख लेंगे क्या बन रहा है, इन दोनों में के यू एन जो है मिल रहा है सिमिलर, ठीक है। बार्किंग वर्ड निकाला है ना हमने, तो उसमें हमें क्या चाहिए, डॉग्स का कोड निकाल चुके हैं, आर का कोड हमें निकालना है, तो रिमेनिंग जो होगा वो बार्किंग का मिल जाएगा, ठीक है। इसमें आ, हम देखेंगे डोंकीज are mad, ये जो आर वर्ड है इसको देखो आप, आर वर्ड आपको कहाँ पे मिल रहा है, आर वर्ड इसमें फर्स्ट और थर्ड में दोनों में कॉमन है, तो क्या मिलेगा इसमें, देखिए इसका कोड क्या है, M U T T O M K O, तो उसमें टी ओ एम जो है वो आर को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, आर को हमें आ गया डॉग्स और आर का हमें कोड मिल गया, हमें चाहिए बार्किंग का कोड। तो बार्किंग का कोड कौन सा बनेगा, इसमें अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे ये टी ओ एम और K U N S U D जो बचा वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, वो कर रहा है बार्किंग को। तो ये इसका आंसर बनेगा। ठीक है, तो सिंपली हमें जितना रिक्वायर्ड है उतना ही हमने करना है। ठीक है, तो ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस। आई होप आपको समझ आया होगा। मैंने इसको फिर से रिवाइज कर दिया है। ठीक है, एक बार पिछली वीडियो को भी देख लेना और इस वीडियो में भी आपने एक बार उसको गो थ्रू कर लेना। That is the end of the video. Thank you so much for your cooperation. Please be sure to like this video and subscribe our channel. Thank you.